गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, हम लोग देखेंगे कि इस वीडियो में कि ADVANCE COMMUNICATION SYSTEM का जो UNIT-3 है, यानी कि UNIT-3, उसमें SATELLITE के बारे में दिया गया है, तो उसके बारे में हम लोग समझेंगे, जो कि एग्जाम के व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो चलिए हम लोग डिफिनीशन देखते हैं इसका। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि SATELLITE क्या होता है, उसके बाद SATELLITE COMMUNICATION के बारे में समझेंगे। तो चलिए पहले समझ लेते हैं कि SATELLITE क्या होता है, कैसे वर्क करता है। SATELLITE जो है वह satellite is a smaller object that revolve around a larger object in space. SATELLITE एक मतलब छोटा सा ऑब्जेक्ट है जो स्पेस में यानी कि अंतरिक्ष में बड़े जो ऑब्जेक्ट है उस, उसके अराउंड यानी उसके चारों तरफ वह मूव करता है, घूमता है। Smaller object are known as satellite. तो उस, तो उसमें जो स्मॉलर ऑब्जेक्ट है, जो छोटा ऑब्जेक्ट है, उसको हम SATELLITE के नाम से जानेंगे। जैसे हम लोग देखेंगे कि moon is a natural satellite of earth, यानी कि जो चाँद है वह पृथ्वी के चारों तरफ चक्कर लगाता है। तो चा-, चाँद जो है वह पृथ्वी से छोटा है, तो जो चाँद हुआ वह SATELLITE हुआ किसका, पृथ्वी का, तो यह नेचुरल SATELLITE है। इसी तरह और भी बहुत सारे SATELLITE हैं। हम लोग देखेंगे कि SATELLITE COMMUNICATION क्या होता है। SATELLITE COMMUNICATION के बारे में अब हम लोग देखेंगे। If the communication take place between any two earth station through a satellite then it is called a satellite communication. यानी कि वैसा COMMUNICATION जो SATELLITEों के द्वारा हो, तो ये डिफिनीशन कह रहा है कि if communication take place between any two earth station, यानी कि किसी भी दो अर्थ स्टेशन के बीच जो COMMUNICATION होता है SATELLITE के सहारे, तो उस COMMUNICATION को SATELLITE COMMUNICATION कहा जाएगा। In this communication electromagnetic wave are used carrier signal, यानी कि इस COMMUNICATION में यानी कि SATELLITE COMMUNICATION में जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है वह कैरियर सिग्नल के रूप में काम करते हैं, यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ही उपयोग किए जाते हैं यह SATELLITE COMMUNICATION में। This signal carry the information such as voice, audio, video and other data, यानी कि इस SATELLITE COMMUNICATION के अंतर्गत जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव हैं उसमें वॉइस, ऑडियो, वीडियो ये डाटा उपलब्ध होते हैं, जो ground and space and vice versa के बीच काम करते हैं, ट्रांसफ़र किए जाते हैं। हम लोग नोट में देखेंगे, कुछ नोट में दिया गया है।
नोट में दिया गया है Soviet Union had launch the world first artificial satellite name Sputnik one in 1957। यानी कि सोवियत संघ जो है यानी कि रूस, वह विश्व का पहला आर्टिफिशियल यानी कि कृत्रिम satellite लॉन्च किया जिसका नाम था स्पुतनिक वन। ये कितने ईस्वी में लॉन्च किया तो उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में। हो सकता है ये ऑब्जेक्टिव में दे दे। दो नंबर में है India also launch the artificial satellite name Aryabhata in 1975। यानी कि इंडिया भी लॉन्च किया आर्टिफिशियल satellite वह जिसका नाम था आर्यभट्ट, और ये उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में लॉन्च किया। डिफरेंस था अठारह ईयर का, यानी कि सोवियत संघ जब लॉन्च किया उन्नीस सौ सत्तावन में और उन्नीस सौ पचहत्तर में, तो लगभग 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 यह अठारह वर्ष का अंतर था। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे वर्किंग satellite का कि satellite वर्क कैसे करता है। Working of satellite, the transmission of signal from earth station to satellite through a channel is called a uplink. यानी कि ट्रांसमिशन जो होगा सिग्नल का वह पृथ्वी से जैसे satellite के जैसे पृथ्वी से satellite तक भे-, भेजा जाएगा, यानी कि पृथ्वी कोई स्टेशन है, पृथ्वी पर कोई एक स्टेशन है या इसे सेट, इसे satellite के पास भेजा जाएगा अगर सिग्नल, तो उसको हम लोग अपलिंक करेंगे, यानी कि ऊपर भेजा जा रहा है। Similarly the transmission of signal from satellite to second earth station, यानी कि इधर कोई एक अर्थ स्टेशन है और वो satellite, satellite से अगर कोई सिग्नल भेजा जा रहा है सेकेंड स्टेशन जो पृथ्वी पर है, तो उसको हम लोग डाउनलिंक, डाउनलिंक कहेंगे। नेक्स्ट है uplink frequency is the frequency at which the first earth station is communicating with satellite. The satellite transponder convert this signal into another frequency. यानी कि जो first station signal, first station जो है पृथ्वी पर, उससे अगर कोई सिग्नल कम्युनिकेट करने के लिए भेजा जा रहा है satellite के पास, तो satellite में जो ट्रांसपोंडर लगा होता है वह इस सिग्नल को अलग एक फ्रीक्वेंसी में चेंज कर देता है। नेक्स्ट देखेंगे and send downlink down to second earth station, और चेंज करके जो satellite है यानी कि पृथ्वी से कोई भी सिग्नल फर्स्ट अर्थ स्टेशन से satellite के पास भेजा जाता है तो satellite में जो ट्रांसपोंडर लगा होता है वो इस सिग्नल को अदर एक फ्रीक्वेंसी में चेंज कर देता है। उसके बाद सेकंड जो अर्थ स्टेशन है उसके पास भेज देता है।
तो this frequency is called downlink frequency. तो जो जो satellite है वह चेंज करके सेकेंड जो अर्थ स्टेशन के पास फ्रीक्वेंसी भेजता है तो उस फ्रीक्वेंसी को डाउनलिंक फ्रीक्वेंसी कहते हैं। अपलिंक फ्रीक्वेंसी कहेंगे जो signal first first earth station से भेजा जा रहा है satellite के पास, उसको अपलिंक फ्रीक्वेंसी कहेंगे। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे ऑर्बिट के बारे में, जो कि UNIT-3 में दिया गया है, इसके बारे में समझेंगे। उसके बाद जियो स्टेशनरी satellite क्या होता है उसके बारे में समझेंगे। पहले देखते हैं ऑर्बिट क्या है। We know that the path of satellite revolving around the earth is known as orbit. यानी कि वैसे से जैसे हम जानते हैं कि कह रहा है कि satellite जो है वो पृथ्वी के चारों ओर जो रिवॉल्विंग करता है यानी कि घूमता है, तो वह एक किसी न किसी एक पाथ पर घूमता है, तो उस पाथ को ही ऑर्बिट कहते हैं। आगे कह रहा है orbital mechanics is the study of the motion of the satellite that are present in orbit. यानी कि satellite जो है एक ऑर्बिट में प्रेजेंट रहता है तो उसका जो मोशन है, गति, वो, वो ऑर्बिटल मैकेनिक के द्वारा स्टडी किया जाता है या अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे जियो स्टेशनरी क्या होता है। तो a circular geosynchronous satellite which placed at 0 degree angle to the equatorial, equatorial plane is called a geostationary satellite. यानी कि जो पृथ्वी है, ये पृथ्वी है, इसके बाद इस पर जो एक पाथ बना होता है ऑर्बिटल, तो यह 0 डिग्री एंगल पर यानी कि 0 डिग्री का है या 360 डिग्री का है, तो 0 डिग्री एंगल पर यह satellite जो होता है वह घूमता है या प्लेस किया जाता है। तो इसी को जियो सिंक्रोनस satellite, जियो सिंक्रोनस satellite आई क्या होगा, ये जब 0 डिग्री एंगल पर जब ये मूव करेगा भूमध्य रेखा पर तो ये जियो स्टेशनरी satellite कहलाएगा। आगे कह रहा है the orbit in which a geostationary satellite is placed is a called geostationary orbit. यानी कि जियो स्टेशनरी satellite जो इसमें प्लेस्ड किया जाएगा ये 0 डिग्री पर, तो उसको जियो स्टेशनरी ऑर्बिट कहेंगे। यानी कि यह जो ऑर्बिट हुआ जिस पर चक्कर लगाएगा इस, इसी को जियो स्टेशनरी ऑर्बिट कहेंगे। या, या इसका एंगल जो होता है वो 0 डिग्री या 360 डिग्री भी कह सकते हैं। अगर 0 डिग्री नहीं दे तब 360 डिग्री कहा जाएगा, नहीं तो हर हालत में जीरो, 0 डिग्री ही कहा जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है it is placed 35,800 kilometre above the earth equator. यानी कि पृथ्वी की जो भूमध्य रेखा है वहाँ से लगभग लगभग यह 35,800 किलोमीटर दूर पर इसको प्लेस किया जाता है, रखा जाता है। Orbital period equal to the sidereal day.
हम लोग समझ लिए कि जियो स्टेशनरी SATELLITE क्या होता है। उसके बाद समझेंगे जियो सिंक्रोनस SATELLITE का यूज का क्या होता है। तो जियो सिंक्रोनस SATELLITE का यूज हम लोग देखेंगे अब। तो वॉइस एंड डाटा कम्युनिकेशन में इसका यूज किया जाता है जियो सिंक्रोनस SATELLITE का। इसके बाद इंटरनेट के रूप में किया जाता है, broadcasting cable TV and radio signal के रूप में, मतलब broadcasting cable TV and radio signal इसी को उपयोग किया जाता है जियो सिंक्रोनस SATELLITE का। उसके बाद हम देखेंगे जियो स्टेशनरी SATELLITE का उपयोग क्या होता है। तो वेदर रिपोर्ट के यानी कि मौसम जानकारी के बारे में, वेदर फोरकास्टिंग के बारे में। इसके बाद टेरेस्ट्रियल रिपोर्ट यानी कि आतंकवादी घटना का रिपोर्ट देने के लिए, स्पाई नेटवर्क में, इसी तरह बहुत सारे अन्य में भी उपयोग किया जाता है। देखेंगे कंपोनेंट ऑफ SATELLITE, SATELLITE का कंपोनेंट क्या है, यानी कि कंपोनेंट ऑफ SATELLITE communication में कंपोनेंट क्या होता है। तो अंटेना के बारे में पहले हम देखेंगे। तो satellite antenna system are use to receive and transmit signal to end to and from earth, यानी कि एंटेना जो होता है SATELLITE communication में लगा हुआ वो किसी भी सिग्नल को पृथ्वी से वो रिसीव करने में और और SATELLITE से सिग्नल को मतलब ट्रांसमिट करने के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे command and data handling. The operation heart of a satellite, command and control system monitor every aspect of the satellite and receive command from earth for operation. यानी command and data satellite data handling जो है वह SATELLITE के विभिन्न ऑपरेशनों में और SATELLITE को कंट्रोल करने में किया जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे guidance and stabilization. Sensor monitor the satellite position to ensure it remain the correct orbit and oriented toward a correct target. यानी कि गाइडेंस एंड स्टेबलाइजेशन जो है वो SATELLITE में लगा होता है, जो समझिए कि इसमें एक सेंसर लगा होता है जो कि पोजीशन, एक सही पोजीशन बताता है SATELLITE का और एक निश्चित ऑर्बिट में रखने के लिए वर्क करता है, काम करता है। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग housing constructed from storage material that can withstand the harsh space environment, यानी कि अंतरिक्ष में जो SATELLITE दिया जाता है उसमें जो हाउसिंग जो है वो, वो उसमें जैसे विभिन्न इसमें जो वर्क कर रहा है जो पार्ट्स उसको रखने के लिए उपयोग किया जाता है। इसे देख लीजिए यह।
जैसे मान लेते हैं कि यह SATELLITE है, मान लेते नहीं यह SATELLITE है ही, SATELLITE ही है। उसके बाद यह अर्थ है यानी कि पृथ्वी। यह आपका फर्स्ट अर्थ स्टेशन हो गया या सेकंड अर्थ स्टेशन हो गया। इसके बाद में देखिए यहाँ से अगर कोई भी सिग्नल ट्रांसमिट किया जा रहा है तो डायरेक्ट जाएगा कहाँ, SATELLITE के पास। इन SATELLITE जब जाएगा तो इस सिग्नल को अपलिंक सिग्नल का अपलिंक सिग्नल कहेंगे। उसके बाद जब SATELLITE इसको, इसमें जो ट्रांसपोंडर लगा होता है वो कन्वर्ट करके भेज देगा कहाँ, सेकेंड अर्थ स्टेशन है उसके पास, तो इस सिग्नल को डाउनलिंक सिग्नल कहेंगे। उसके बाद देखिए अगर फर्स्ट लिंक जो सिग्नल है इसमें जो फ्रीक्वेंसी होगा, जो फर्स्ट अर्थ स्टेशन भेजेगा उसको अपलिंक फ्रीक्वेंसी कहेंगे। और ट्रांसपोंडर जो SATELLITE में लगा होता है वह चेंज करके फ्रीक्वेंसी को एक अलग फ्रीक्वेंसी में भेजेगा, एम्पलीफाई करके जो सेकेंड अर्थ स्टेशन के पास जाएगा तो उस फ्रीक्वेंसी को डाउनलिंक फ्रीक्वेंसी कहेंगे। SATELLITE में ट्रांसपोंडर लगा होता है जो चेंज करता है एक सिग्नल को दूसरे सिग्नल में, इसी तरह वर्क करेगा कम्युनिकेशन। तो हम लोग देख लिए UNIT-3, इसमें जो ऑप्टिकल फाइबर के बारे में दिया गया वो नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। अब क्लास समझिए कि अब डेली चलेगा, तो आप लोग वीडियो को शेयर कीजिए एक अन्य फ्रेंड के पास जो भी सिक्स सेमेस्टर में उनको हेल्प हो सके।